तो गाइज़ अगर आपको यहाँ पे इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे जब भी आप अपने फ़ोन से किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट करते हैं, ब्लूटूथ हेडफोन को कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे लिखा रहता है could not pair with, यहाँ पे जो ब्लूटूथ का नेम है और यहाँ पे लिखा रहता है because of an incorrect pin और पैसकी। तो इस तरीके से अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और दोस्तों अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो जब आप अपने फ़ोन से किसी भी ब्लूटूथ ईयरफोन को कनेक्ट करते हैं तब आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आती है। तो जब भी आप यहाँ पे अपने फ़ोन में ब्लूटूथ को कनेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करना है या तो फिर पावर ऑफ कर लेनी है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जो ब्लूटूथ डिवाइस होता है वो यहाँ पे आपके फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो पाता है, यानी कि जो है सपोर्ट नहीं करता है, तो आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप जो है अपने फ़ोन को एक बार पावर ऑफ करके देखिए तो हो सकता है आपके फ़ोन में ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। लेकिन आपको जो है यहाँ पे आप जो है एक अपने फ़ोन से जब भी आप इसको कनेक्ट करते हैं तो आपका जो ब्लूटूथ ईयरफोन है उसको गाइज़ आपको एक बार उसको भी आपको रिस्टार्ट कर लेनी है ता, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। ओके, तो आप दोनों को यहाँ पे रिस्टार्ट करके देखिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ओके, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो द, तो गाइज़ लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।